है आपका एक और नई वीडियो में। भाई Crypto Market तो डेड है, क्या बात कर रहे हो यार, crypto Market में तो ये होता है वो होता है। भाई उन लोगों को पता है क्या करना, आप ना कल की उनको मार्केट दिखा देना, उनको पता लग जाएगा कि भैया crypto Market के अंदर कितना पोटेंशियल है अभी। अच्छा, हम लोग पता है क्या सोचते हैं, मैं आपको बताऊं। हम लोग यानी कि वो लोग जो कि crypto के मार्केट के बारे में ज़्यादा नहीं जानते, उनको पता है कि crypto Market 99% डाउन है, उनको लगता है कि crypto Market में वॉल्यूम नहीं है, उनको लगता है कि भैया crypto Market ख़त्म हो चुकी है। लेकिन कल क्या हुआ भाई, जिन altcoins को हम डेड समझते थे, Solana coin, Gala coin, जिल कॉइन, भाई ये टॉप गेनर में आज पे हैं। पता है आपको कितना पंप कर गए ये? 50%, 30%, 40%। आप मुझे कोई भी स्टॉक ऐसा दिखा दो, कोई भी इंडिसेस ऐसा दिखा दो जो कि एक रात में इतना पंप कर सकते हैं। भाई ये crypto के अलावा आपको कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब इससे हमें क्या समझ में आता है भाई, इससे हमें समझ में आता है कि हमारे पोर्टफोलियो बेशक 99% डाउन है, लेकिन जब crypto Market में पंप आएगा तो भाई ये जो पोर्टफोलियो रिकवरी है ना, इसकी जो स्पीड होने वाली है भाई बहुत तकड़ी होने वाली है। अच्छा, मैंने, मैं आप सभी को पता है कि भाई मैं काफ़ी पॉडकास्ट सुनता हूँ, एक्सपर्ट को सुनता हूँ। तो मैंने एक पॉडकास्ट में पता है क्या सुना, मैंने सुना कि भाई वहाँ पर एक एक्सपर्ट बैठे हुए थे crypto के, फॉरेन के। उन्होंने बोला कि अगर आपका पोर्टफोलियो crypto के अंदर है और आपका पोर्टफोलियो स्टॉक के अंदर है, तो जो crypto पोर्टफोलियो की जो रिकवरी स्पीड होगी ना, वो इतनी होगी कि जो स्टॉक का जो पोर्टफोलियो है उसको लगभग 10 साल लगेंगे, और crypto वाले पोर्टफोलियो को एक साल के अंदर ही या कुछ महीने के अंदर ही आपको इतनी रिकवरी दे सकता है। कहने का अर्थ समझे आप, कहने का अर्थ ये है कि डरो मत, डरोगे तो भैया बेच के निकल जाओगे, होल्ड करोगे तो कल देख लो आप gala coin 50% अप हो गया, गाला जैसा कॉइन 50% अप हो गया मेरे भाई। जो हमारे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग altcoins है ना, आप उनकी एक पोटेंशियल समझ जाओ अभी से, बाकी आप समझदार काफ़ी हो। चलो अब बात करने वाले हैं crypto Market के बारे में। वैसे crypto ने उनका मुंह तो बंद कर ही दिया होगा भाई, जो कि crypto के बारे में गलत बोलते हैं। कल का पंप दिखा देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे चाहूँगा मेरे भाई, आपके भाई ने टेलीग्राम का जो लिंक है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर जाके आप ज्वाइन कर लो। मैं कल रात 2 बजे भी अपने टेलीग्राम ग्रुप में एक्टिव था, मार्केट के बारे में आपको बता रहा था। तो भाई अगर आपको ये नॉलेज चाहिए तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो कमेंट बॉक्स में मैं आपको दे रहा हूँ। आज की, आज की क्या वीडियो है मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले क्या ये जो ऑल्ट सीजन आया है, क्या ये क्या है, ये ऑल्ट सीजन है, ठीक है, क्या ये आपका टेम्प्रेरी पंप है, क्या है ये, इसके बारे में बात करने वाले हैं, आपको किस तरह से मार्केट को देखना है। साथ ही साथ हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में जिसमें दो दिक्कतें थी, वो दोनों दिक्कतें ये प्रोजेक्ट सॉल्व कर रहा है, और अगर ये दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो रही हैं तो यार आपको ये ऑल्ट कॉइन अपने पोर्टफोलियो में रखना है। I am not a financial adviser, लेकिन दो प्रॉब्लम थी, ये सॉल्व कर रही है ऑल्ट कॉइन, ठीक है। अगली बात करेंगे मेरे भाई, आ, कुछ थोड़ी सी एक बेरिश न्यूज़ भी है, वो भी बतानी आपको ज़रूरी है। फिर बात करेंगे एक ऐसा ऑल्ट कॉइन जिसको कि हम डेड समझते हैं लेकिन डेड नहीं है। पहले बात कर लेते हैं बिटकॉइन के बारे में। इंपॉर्टेंट अपडेट है, ध्यान से देख लेना। अभी करंटली 17,200 के करीब ट्रेड कर रहा है बिटकॉइन, ठीक है। जो पहला रेजिस्टेंस अभी बिटकॉइन का पड़ने वाला है वो 17,300 से लेके 17,500 का लेवल है। अगर ये टूट जाता है तो आपको 18,000 की रेंज में बिटकॉइन जाता हुआ दिखेगा। फिर रेजिस्टेंस पड़ेगा आपका 18,200 से लेके 18,500 का लेवल। अब दो लेवल मैंने आपको बता दिए हैं, 17,300 से लेके 17,500, 18,200 से लेके 18,500, ठीक है। इन दो एरिया में आए तो एक छोटी मोटी शॉर्ट पोजीशन आप क्रिएट कर सकते हो बिटकॉइन के अंदर, थोड़ी छोटे छोटे से अमाउंट से, ठीक है, ज़्यादा बड़े अमाउंट से नहीं। अच्छा, बिटकॉइन कब पॉजिटिव होगा? बिल्कुल जब ये 200 ई एम ए बैठा हुआ है डेली में 19,000 के करीब, अगर इसको क्रॉस कर देता है बिटकॉइन तो भैया आपको पॉजिटिव होता हुआ बिटकॉइन दिखेगा, Crypto Market में आपको पंप होता हुआ दिखेगा, ठीक है। जिस रेट पे बिटकॉइन बढ़ने वाला है उससे तेज ये ऑल्ट कॉइन रिकवर करेंगे, ये आप सभी को पता हुआ है। अब भाई बात कर लेते हैं सेकंड टॉपिक के बारे में। एक ऐसा ऑल्ट कॉइन जिसमें कि दो दिक्कतें थी, आप गैस करना कौन सा। भाई ये एक ऐसी चेन है जिस पे फीस बहुत ज़्यादा है, ये एक ऐसी चेन है जिस पे स्केलेबिलिटी नहीं है, यानी कि ज़्यादा बड़े बड़े लार्ज उस पर इस पर काम नहीं कर सकते, बड़े लार्ज एरिया में इससे काम नहीं कर सकते, ठीक है। ये चेन है आपकी इथीरियम। भाई इथीरियम के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं आपको बता दूँ इथीरियम में संगाई अपडेट आ रहा है। इस अपडेट के बाद दो जो इथीरियम चेन है, ठीक है, उसका पब्लिक टेस्टनेट होने वाला है। इथीरियम चेन पे जो है फीस भी कम की जाएगी और साथ ही साथ जो उसकी स्केलेबिलिटी है वो भी बढ़ाई जाएगी। भाई दो प्रॉब्लम है, अगर ये दोनों सॉल्व हो गई तो मैं आपको ये कहूँगा कि इथीरियम कुछ क्वांटिटी में अपने पास बाय करके रखो। रीज़न क्या है, क्योंकि दोनों चीज़ें अगर सॉल्व हो गई ना तो बहुत तकड़ा पंप आपको इथीरियम के अंदर देखने के लिए मिलेगा। अच्छा, बात करने वाले हैं एक ऐसे एक्सचेंज के बारे में, एक जो बियरिश न्यूज़ है वो मैं आपको बताता हूँ। एक एक्सचेंज है एम टी गॉक्स, ये जापान का बहुत पुराना एक्सचेंज है, ठीक है। इसने यूज़र्स का जो फंड है वो मार लिया था और ये एक्सचेंज बंद हो गया। अब जो यूज़र्स का फंड है एम टी गॉक्स के पास पड़ा हुआ है। अब भाई जो जापान की जो गवर्नमेंट है वो बहुत, आप सभी को पता है भाई, इंडिया की तरह तो नहीं है, पाकिस्तान की तरह तो नहीं है कि हल्की मुल्की गवर्नमेंट हो, नहीं है ना। जापान की जो गवर्नमेंट है उसने बोला एम टी गॉक्स को कि आप जो यूज़र का फंड है उसको वापस कर दो बहुत जल्द, दो महीने का टाइम दिया है अगला। तो भाई अगर एम टी गॉक्स ने फंड वापस करा यूज़र को, तो जो यूज़र बहुत टाइम से वेट कर रहा था कि भाई हमें फंड मिलेगा, वो मार्केट में बेच मारेंगे। तो अगर बेच दिया तो भैया हो जाएगी थोड़ी सी दिक्कत, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अब बात करने वाले हैं लास्ट कार्डानो के बारे में। तो भाई कार्डानो जो ऑल्ट कॉइन है, जो प्रोजेक्ट है, डेवलपमेंट इसमें बहुत अच्छी खासी चल रही है बैक हैंड पे।
ठीक है। जो टॉप टेन altcoins हैं जिनके अंदर सबसे बेस्ट डेवलपमेंट चली है उनमें से एक कार्डानो है, लेकिन अभी भी बहुत अंडर वैल्यू ये ऑल्ट कॉइन है। कार्डानो के ऊपर बिल्कुल अपनी नज़र रखें, बहुत जल्दी कार्डानो में आपको पंप देखने के लिए मिल सकता है। कार्डानो में आपको राहत में भी पंप देखने के लिए मिला है। बाकी बात करें पूरे cryptocurrency मार्केट की, तो बस मैं आपको यही कहूँगा कि मेरे भाई होल्ड करो, वेट करो, बहुत अच्छी तरह से आपने होल्ड करा हुआ है। कल आपने एग्जाम्पल देख लिया crypto Market में किस तरह से पंप आते हैं, इस तरह से ही आगे पंप आएंगे। और बस ज़्यादा ज़्यादा ये कहूँगा भाई टेलीग्राम पर नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, वीडियो को लाइक कर देना, पाँच सौ लाइक का टारगेट है आपका भाई, आपके लिए मेहनत कर रहा है, ठीक है। मेहनत को बस थोड़ा सा आपका एक सेकंड लगेगा लाइक करने में। Thank you so much, bye, take care and be safe. Cryptocurrency जिंदाबाद, crypto Market जिंदाबाद, crypto इन्वेस्टर जिंदाबाद।